आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत बड़ी गलती कर दी है और मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह रहा हूं। आज नरेंद्र मोदी जी वो कुछ समय के लिए अपनी बीजेपी की संसदीय दल की बैठक में गए तो शायद ऐसा लगता है कि वो भूल गए कुछ देर के लिए कि वो प्रधानमंत्री हैं, और उन्होंने इंडिया गठबंधन को जिस तरह से इंडियन मुजाहिदीन के साथ जोड़ दिया, ये आने वाले समय में मोदी जी को बहुत भारी पड़ने वाली है। आज मैं आपको एक बड़ी तस्वीर दिखाऊंगा और जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे बीजेपी की जो रणनीति है, राजनीति है, आने वाले कुछ दिनों में, जिसमें कल भी परसों भी और ऐसे ही धीरे-धीरे आने वाले कुछ दिनों में बीजेपी की रणनीति राजनीति किस तरह की होने वाली है। लेकिन उसके बावजूद, उसके बावजूद बीजेपी अपनी इस गलती से उभर नहीं पाएगी, नरेंद्र मोदी इस गलती से उभर नहीं पाएंगे। और जिस किसी ने यह सलाह दी है इंडिया को इंडियन मुजाहिदीन से जोड़ने की, इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। और एक बड़ी तस्वीर मैं आपको दिखाने वाला हूं, समझिए आज नरेंद्र मोदी कितनी बड़ी गलती कर बैठे। सबसे पहले, सबसे पहले जो है वो भाजपा ने जो अपना प्रचार प्रसार इसको लेकर के शुरू किया है और मोदी को जस्टिफाई करने का काम करना शुरू किया है कि मोदी ने जो कहा है वो बिल्कुल सही कहा है, तो कुछ एक नाम इस तरफ है, कुछ एक नाम इस तरफ है, क्या करेंगे नरेंद्र मोदी? देश ही नहीं इंटरनेशनल लेवल पर भी जवाब देना पड़ जाएगा। अब पहले तो ये क्या कर रहे हैं वो मैं दिखाता हूं आपको। ये जो है वो योगी आदित्यनाथ का हैंडल है और ये दो नाम मैंने यहां रखे। इसी तरह से भाजपा के तमाम नेताओं ने प्रचार शुरू कर दिया है। क्या लिखा इन्होंने? कोवा अपना नाम हंस रख ले तो भी मोती नहीं चुनेगा। अमावस्या की काली रात को पूर्णिमा का नाम दे देने से वह शीतल व प्रकाशवान नहीं हो जाएगी। नाम बदलने से इनका मूल स्वभाव नहीं बदल जाएगा। ऐसे ही इंडिया नाम लगा लेने से आत्मा और संस्कार में रची बसी विभाजनकारी सोच और भारत विरोधी दृष्टि समाप्त नहीं हो जाएगी। ये योगी आदित्यनाथ का ट्वीट है और ये शाम को ट्वीट आया है, शाम को, आज शाम को अभी साढ़े आठ बजे। शिवराज सिंह चौहान का ट्वीट है शाम को साढ़े छह बजे। ये जो है आपको समझ सकते हैं कि कहां से जो है दिशा निर्देश गए होंगे। बबूल ने अपना नाम गुलाब रखा, इंडिया वाले बाबा से यही पूछना, पूछना था कि अब गुलाब से खुशबू आएगी क्या। देखिए अब कोई इन नामों के अंदर जो है, ये जो बीजेपी की तरफ से जो बीजेपी के मुख्यमंत्री, जिसमें योगी आदित्यनाथ सबसे बड़े मुख्यमंत्री उनके, और एक्सपीरियंस के हिसाब से देखें तो शिवराज सिंह चौहान और बड़े मुख्यमंत्री, ये दो मुख्यमंत्रियों के मैंने आपको ट्वीट दिखाए हैं। और इन ट्वीट के अंदर आप देखिए कि इंडियन मुजाहिदीन शब्द लिखा है, जो मोदी ने कहा इंडियन मुजाहिदीन, जिसके साथ में जोड़ा एक आतंकी संगठन के साथ में इंडिया और इंडियन नाम को आप कंपैरिजन कर रहे हैं।
इसी तरह से आज इरफान ने लिखा और उन्होंने कहा कि मोदी जिस तरह से कंपैरिजन करके दिखा रहे हैं, इसका मतलब तो यह हुआ कि चार पैर जो है वो भैंस के भी होते हैं और चार पैर जो है कुत्ते के भी होते हैं। तो इसका मतलब यह होगा कि कुत्ता भैंस बन जाएगा। तो मोदी जी क्या कंपैरिजन करना चाह रहे थे? और कंपैरिजन किया, चलिए किया, राजनीति है उसमें सब कुछ होता है, राजनीति में जो जितना ना नीचा गिरे उतना कम होता है, लेकिन इंडियन मुजाहिदीन के साथ में उन्होंने जोड़ने की जो गलती की है, इस गलती के ऊपर वो क्या कहेंगे और कहां-कहां पर जवाब देंगे, सुनिए जरा, कुछ जवाब जो है वो पूछे जाने चाहिए। ये मैं कुछ एक जो है वो आपको बीजेपी की तरफ से जो आज सरकार कहने की कोशिश कर रही है, अब मोदी क्या करेंगे, मोदी क्या करेंगे? सबसे पहले तो जो सरकार है, भारत की सरकार, मोदी की सरकार नहीं, बीजेपी की सरकार नहीं, कांग्रेस की सरकार नहीं, भारत की जो सरकार होती है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया होती है। क्या करेंगे? इंडिया हटा देंगे? नहीं मानेंगे। विदेशी केवल जो है वो ऐसा नहीं कि ये बीजेपी का हैंडल है उसको आप बदल करके बीजेपी भारत कर देंगे, बीजेपी फॉर भारत कर देंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहां कहां पर बदलवाएंगे साहब? कहां कहां पर? यूएनओ तक जाकर के बदलवाना पड़ेगा कि गवर्नमेंट ऑफ भारत करो इसको। कहां कहां पर करेंगे आप? Government of India, president of India, prime minister of India, home minister of India, PMO India, HMO India, कहां कहां पर बदलवाएंगे? कहां कहां पर जो है वो दस्तावेजों के अंदर बदलवाएंगे? और दूसरी बात, आपने जो इंडियन मुजाहिदीन के साथ नाम जोड़ने की जो आज जो कलाकारी दिखाई है, वो कलाकारी आज सोचिए कितने देशभक्तों को आज रुला रही होगी, कितने देशभक्तों को। देखिए, इंडियन आर्मी, इंडियन आर्मी क्या करेंगे आप? इंडियन, मैं बोल भी नहीं सकता हूं, हम मुजाहिदीन के साथ में अपनी आर्मी को, कमाल की बात है। Indian air force, Indian air force, Indian navy, ये हमारी वो फोर्स है जो हमारी दिनों रात रक्षा करते हैं, जिसकी वजह से नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने हुए हैं। मैं एक पत्रकार बना हुआ हूं, आप घर पर बैठ करके, कहीं पर बैठ करके इस वीडियो को देख रहे हैं। ये हमारी वो फोर्स है, Indian army, Indian navy, Indian air force, Indian coast guard, Indian railway, और आखिरी में तो है ही हम, we are Indian, we are Indian. हम कहीं पर भी जाएंगे तो हम यही कहेंगे कि वी आर इंडियन, और हम वी आर इंडियन के नाम से हमारा नाम है। अब देखिए, यही जो है वो बीजेपी को गलती चंद घंटों के अंदर पता चल गई और बीजेपी ने चंद घंटों के अंदर जो है, अब इसमें कहीं पर भी आपको इंडियन मुजाहिदीन दिखा, इंडियन पीएफआई दिखा, जिसका जिक्र कर रहे हैं ना नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी क्या कह रहे हैं? नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी है, तो ये जो इंडियन आर्मी है वो ईस्ट इंडिया की वजह से बनी हुई है।
ये कह रहे हैं कि इंडियन मुजाहिदीन का नाम है, हम इंडियन मुजाहिदीन तो मैं तो बोल नहीं सकता हूं। Popular Front of India, Indian National Congress, इसका मतलब जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, फिर वो तो सरकार हमेशा ही कांग्रेस की रही, अगर वहां पर भी इंडिया है तो। तो आप जो है बेसिकली बड़ी चौड़ी छाती करने के चक्कर में, यो देखने के चक्कर में आप जो है वो बहुत नीचे देख गए, ऐसा काम कर दिया कि नीचा देखने का काम कर दिया। और इसीलिए बीजेपी जो है, ये दो ट्विटर हैंडल मैंने आपको दिखाए हैं, ये दो Twitter handle, BJP back, back, बैकफुट पर आ गई। नरेंद्र मोदी जी ने जो कहा उसको बीजेपी चार घंटे के लिए डिफेंड नहीं कर पाई। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जिस किसी ने सलाह दी है ये इंडियन मुजाहिदीन के साथ जोड़ के दिखाने की, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के साथ में दिखाने की, ईस्ट इंडिया के साथ में दिखाने की, वो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का छात्र था, वो फंस गया है। उसकी नौकरी तो गई, लेकिन उसके साथ में बहुत कुछ होगा। देखिए अब कुछ चीजें और मैं आपको दिखाता हूं। ये दो चिट्ठी देखिए, आज जो दो चिट्ठी जो है वो जारी की गई है, ये दो चिट्ठियां आप देखिए। ये चिट्ठी जो है वो गृह मंत्री अमित शाह की तरफ से जारी हुई है। एक चिट्ठी गई है अधीर रंजन को, एक चिट्ठी गई है मल्लिकार्जुन खड़गे को। और यहां पर जो है वो ये अमित शाह साहब जो है वो, वो आज देश की संसद में बोल रहे थे, सरकार अपना काम कर रही है साहब, हंगामा हो रहा है, हल्ला गुल्ला हो रहा है तो विपक्ष का नुकसान हो रहा है, सरकार अपना नुकसान नहीं कर रही है, सरकार का कुछ काम नहीं रुक रहा है, सरकार के बिल वगैरह पास होने लग रहे हैं, वो काम हो रहा है उनका, वो जो चीज रखना चाह रहे हैं रख रहे हैं, जिस पर बहस करना वो अपना बोल रहे हैं, बस दूसरी तरफ से कोई नहीं बोलेगा, बात इतनी। तो आज जो है संसद के अंदर अमित शाह जी ने कहा कि मैंने विपक्ष के दोनों नेताओं से चिट्ठी लिखी है और आग्रह किया कि संसद को चलने दिया जाए। यहां पर जो अधीर रंजन को चिट्ठी लिखी और मल्लिकार्जुन खड़गे को चिट्ठी लिखी, और दोनों चिट्ठी लिख करके बताया कि साहब हम चर्चा के लिए बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन ये चर्चा के लिए तैयार हैं, चर्चा चाहते हैं, इतनी सी बात है या बात कुछ और है, इसको जरा समझिए, और समझेंगे तभी खेल जो है समझ में आएगा। देखिए ये मैं आपको दिखाता हूं, ये सबसे पहले इसको देखिए, विपक्ष जो है वो क्या चाह रहा है। विपक्ष चाह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले संसद, सदन के अंदर बयान देने के लिए आए, फिर लोकसभा में नियम एक सौ चौरासी तो राज्यसभा में दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा हो। इस बात पर विपक्ष जो है वो अड़ा हुआ है। इन नियमों के तहत क्या होता है, एक सौ चौरासी के तहत अगर लोकसभा में चर्चा होती है, दो सौ सड़सठ के तहत अगर राज्यसभा में चर्चा होती है, तो चर्चा जो है वो होती है, लंबी चर्चा होती है, और चर्चा के बाद में वोटिंग का प्रावधान है।
वोटिंग होती है चर्चा के बाद में कि कितने लोग जो है मणिपुर पर सरकार के रवैये से, सरकार की कार्रवाई से संतुष्ट हैं, कितने लोग विपक्ष के साथ में, कितने लोग सत्ता पक्ष के साथ में। एक वोटिंग भी होती है, उसमें वोटिंग का प्रावधान है। सरकार कहती है कि हम लोकसभा में एक सौ तिरानवे के तहत तैयार हैं और राज्यसभा के अंदर एक सौ छिहत्तर के तहत तैयार है। और इसके तहत क्या होता है, चर्चा जो है वो अल्पकालिक होती है, छोटी चर्चा होती है। दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा होती है जब सारे जितने भी लिस्टिंग जो प्रोग्राम होते हैं एक दिन के, कि आज ये बिल आएगा, आज इस पर बहस होगी, आज ये होगा, आज वो होगा, सब खत्म करके एक ही टॉपिक पर चर्चा होती है। लेकिन एक सौ छिहत्तर और एक सौ तिरानवे के तहत ये लोकसभा में एक सौ तिरानवे, राज्यसभा में एक सौ छिहत्तर के तहत चर्चा चाहते हैं। और इसमें जो है मतदान नहीं होता है साहब, वोटिंग नहीं होती। सरकार चर्चा से भाग रही है, सरकार वोटिंग से भाग रही है। ये जो यहाँ पर दो चिट्ठियाँ आपको दिख रही है ना, ये सच्चाई नहीं है। सच्चाई ये है कि विपक्ष चाह रहा है कि लंबी चर्चा हो, उसके बाद वोटिंग हो। सरकार कह रही है कि नहीं, छोटी चर्चा करेंगे, वोटिंग बाद में कर देंगे, वोटिंग वोटिंग नहीं, छोटी चर्चा कर देते हैं ताकि ये हो जाएगा कि चर्चा भी हो गई और बात भी खत्म। अब देख लीजिए दूसरा और रूल दिखाता हूँ मैं आपको, ये जो लोकसभा राज्यसभा का जो रूल है उसको आप देख लीजिए। रूल सड़सठ, ये मैंने कल भी आपको जिक्र किया था कि विपक्ष जो है वो दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा चाह रहा है और सत्ता पक्ष जो एक सौ छिहत्तर। दो सौ सड़सठ में वही है कि छोटी चर्चा होती है, इसके तहत ग्यारह नोटिस मिले हैं सत्ता पक्ष की तरफ से, बीजेपी सरकार, मोदी सरकार की तरफ से केवल ग्यारह नोटिस है। और दो सौ सड़सठ में चर्चा हो इसके लिए सत्ता पक्ष की, विपक्ष की तरफ से जो है वो सत्ताईस नोटिस मिले हैं। तो आप बता दीजिए आप किसके तहत चर्चा होनी चाहिए, ज्यादा लोग किसके पक्ष में है। और यही वोटिंग में बीजेपी फंस जाएगी। अगर बीजेपी वोटिंग में, अभी कोई कहेगा कि नहीं सांसद तो उनके हैं, ये है वो है, देखिए अंतरात्मा की भी कोई आवाज होती है और अब तो विपक्ष फंसाने के लिए बहुत कुछ लेकर के आएगा। मणिपुर के ऊपर जो है वो बहुत कुछ हो सकता है और इसीलिए बीजेपी इसको जो है वो घोलमेल करने में लगी हुई है। और ये यही है कि दो सौ सड़सठ के तहत जो है समयबद्ध नहीं होता है, विस्तार में चर्चा होती है। और छब्बीस साल में ग्यारह बार जो है, अब ये कोई कहे कि भाई ऐसा थोड़ी ना है कि लंबा चर्चा चलाते रहे चलाते रहे, बहुत काम है और भी तो काम है। तो छब्बीस साल में जब दोनों सरकारें रही हैं, अटल बिहारी वाजपेयी की भी, मनमोहन सिंह की भी और अब मोदी साहब की, दस साल मनमोहन सिंह की सरकार, दस साल इनकी सरकार, और इससे पहले पांच साल की जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार। अटल बिहारी वाजपेयी, मनमोहन सिंह और मोदी, कुल मिलाकर के छब्बीस साल में ग्यारह बार चर्चा हुई, ग्यारह बार चर्चा हुई और ग्यारह बार की चर्चा में उन्नीस सौ नब्बे के बाद में दो सौ सड़सठ के तहत जो है ग्यारह बार चर्चा हुई। इसमें नोटबंदी है, कोयला घोटाला कांग्रेस के समय पर चर्चा हुई और धर्मनिरपेक्षता के समय पर जो है वो मुद्दे पर और कई मुद्दों पर मिला करके कुल ग्यारह बार चर्चा हुई। अब दो चीजें आप और देखिए।
दो चीजें जो है वो आप और देखिए और इससे जो है और कुछ चीजें स्पष्ट हो जाती हैं। और मोदी सरकार जो बात कह रही है उसकी जो कितनी जो है वो उसके अंदर दमखम है वो मैं आपको दिखाता हूं। देखिए, अधीर रंजन चौधरी को और यहां पर जो है वो मल्लिकार्जुन खड़गे को, दोनों को जो है चिट्ठी भेजी है, लेकिन यहां पर कांग्रेस की प्रवक्ता ने जानकारी दी है, कांग्रेस की नेता सुप्रिया श्रीनेत ने जानकारी दी, वो कह रही है कि राजनाथ सिंह का फोन आया था कल, उन्होंने फोन किया खड़गे साहब को और खड़गे साहब को फोन करके कहा कि ये जो बना हुआ है गतिरोध इसको खत्म करवाइए, बातचीत शुरू करते हैं कुछ। तो खड़गे जी ने कहा कि हम इस बारे में जो है वो रोजाना दो सौ सड़सठ के तहत नोटिस दे रहे हैं, आप जो है वो दो सौ सड़सठ के जो नोटिस है उसको स्वीकार करवाइए, उस पर चर्चा करवाइए, क्योंकि मणिपुर की हिंसा को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, प्रधानमंत्री को आकर के सदन में बयान देना चाहिए। अब जब विपक्ष ने अपना मुद्दा क्लियर कर दिया है, और इसमें एक पार्टी की बात नहीं है, सारा विपक्ष क्लियर कर रहा है कि प्रधानमंत्री आकर के जवाब दें, और प्रधानमंत्री जाकर के इंडियन मुजाहिदीन का बता रहे हैं, प्रधानमंत्री जाकर के ईस्ट इंडिया कंपनी का बता रहे हैं विपक्ष को। जो विपक्ष मांग कर रहा है कि प्रधानमंत्री आए, वो प्रधानमंत्री खड़े होकर के वहां पर संसदीय दल की बैठक में जाने का उनके पास समय है, वहां पर बोलने का समय है, और वहां पर जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी और इंडियन मुजाहिदीन और फला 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 बता रहे हैं। अब अगर ये बीजेपी की रणनीति यहां पर कामयाब होगी नहीं होगी, एक दो दिन में साफ हो जाएगा, लेकिन विपक्ष इन सारी चीजों को फिर लेकर के जरूर जाएगा। यहां नहीं तो रामलीला मैदान सही, रामलीला मैदान में एक बड़ी रैली होगी ग्यारह तारीख के बाद, ये भी मैं आपको बता देता हूं। अगर चर्चा नहीं हुई, पूरी तरह से ऐसी ठप का ठप प्रोग्राम चला गया, तो मणिपुर को लेकर के विपक्ष की, मैं आपको बता रहा हूं, ग्यारह तारीख जब देश की संसद जो है उसका कार्यकाल, ये जो मानसून सत्र खत्म हो जाएगा, उसके बाद में पंद्रह अगस्त का फिर प्रोग्राम रहता है, तो फिर पंद्रह अगस्त के प्रोग्राम के लिए नहीं, लेकिन विपक्ष की बैठक होनी है करीब बीस तारीख के आसपास, बीस तारीख के आसपास विपक्ष की बैठक होगी। आधिकारिक डेट किसी की नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं। और विपक्ष की बैठक के पहले या विपक्ष की बैठक के बाद एक बड़ी बैठक, एक बड़ी रैली फिर आपको रामलीला मैदान में दिखेगी, ये मैं आपको बता रहा हूं आज। और आज की जो ये खबर है और आज की तारीख है, आज की तारीख ये देख लीजिए आप, क्या आज जो है पच्चीस तारीख है, पच्चीस सात को जो है मैं इस बात को बता रहा हूं आपको, आगे मैं आपको दिखा दूंगा। खैर, अब दो चीजें और मैं आपको दिखाता हूं। अब कोई लोग कहे कि भाई एक ही चीज है क्या, एक ही मुद्दा है क्या पूरे देश में, मणिपुरी मणिपुर मुद्दा है क्या, और मुद्दे खत्म हो गए, इसी के पीछे क्यों पड़े रहना है? तो दो वजह मैं आपको दिखाता हूं, बहुत छोटी वजह है ये तो, और इससे बड़ी बड़ी वजह है। दो वजह देखिए, पहली वजह तो इतनी हिला देने वाली है, आदमी का सर जो है चकरा जाए, इतनी भयंकर वजह है। क्या वजह है साहब? वजह यह है कि भास्कर के ग्राउंड रिपोर्ट ने जो है बताया है कि हिंसा में पहला जो मृतक था, जो पहला शिकार था जिस हिंसा का, इक्कीस साल का एक नौजवान छात्र, उसके परिजनों को अब तक शव मिलने का इंतजार है।
मणिपुर की सच्चाई देखिए साहब आप, और मणिपुर के हालात को समझिए आप कि हो क्या रहा है। मणिपुर के अंदर जो हिंसा हुई जिसमें करीब 160 तो तीन चार दिन पहले का आंकड़ा आपको बता रहा हूँ मैं, जो सरकारी आंकड़ा है, बाकी तो अनऑफिशियल तो वहाँ पर पता नहीं 200 लोग हैं 300 लोग हैं 500 लोग हैं, हज़ार लोग हैं, कोई कुछ नहीं कह सकता है। लेकिन चलिए सरकार का आंकड़ा मैं बता देता हूँ। तो पहला जो व्यक्ति जिसकी जान गई, पहला व्यक्ति जिसकी जान गई, वो 21 साल का एक नौजवान था, उसकी डेड बॉडी तीन महीने हो चुके हैं। तीन महीने हो चुके हैं और उसकी डेड बॉडी अभी तक उसके घर वालों को नहीं मिली। इतनी हिला देने वाली बात है। और प्रधानमंत्री इंडियन मुजाहिदीन का ज़िक्र कर रहे हैं, प्रधानमंत्री ईस्ट इंडिया का ज़िक्र कर रहे हैं। 21 साल का नौजवान तीन महीने से उसकी डेड बॉडी तक नहीं मिलती है साहब। आप कहां इंडियन मुजाहिदीन और इंडियन ईस्ट इंडिया फला फला में पड़े हुए हैं, जाकर के संभालिए। चिथड़े उड़े पड़े हैं मणिपुर के, चिथड़े उड़े पड़े हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो कम से कम ये पहली जो घटना हुई थी वो तो कम से कम उनको मिल जाते। इस लड़के की चेहरा देखिए आप, इसके माँ बाप इसका फोटो लेकर के कहां कहां घूम रहे होंगे, और माँ बाप भी पता नहीं है कि नहीं, जानकारी तो आ ही नहीं रही है वहाँ से साहब। दूसरी एक चीज देखिए आप, जो कह रहे हैं कि हम चर्चा के लिए तैयार है, चर्चा के लिए तैयार है, चर्चा के लिए तैयार है, ये फोटो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बताई भी थी मैंने आपको। क्या हो रहा है संसद के अंदर मालूम है आपको? और ये अब से नहीं है, पिछला एक ट्रेंड बन गया है। विपक्ष की तरफ कैमरा ही नहीं जाता है। संसद जो है वो इस तरह से बनी हुई है और इधर जो है सत्ता पक्ष के लोग, उधर विपक्ष के लोग बैठते हैं। कैमरा जो है या तो स्पीकर के मुँह पर, जो कुर्सी पर स्पीकर बैठता है, स्पीकर के मुँह पर कैमरा, या फिर इधर सत्ता पक्ष की तरफ जो है कोई बोल रहा है मोदी सरकार का सांसद, तो उसके ऊपर कैमरा, उधर कैमरा, इधर कैमरा, उधर कैमरा, इधर कैमरा। विपक्ष तो हंगामा कर रहा है, प्ले कार्ड दिखा रहा, पोस्टर दिखा रहा है, जो मर्जी कर रहा है विपक्ष। अपने जो नोटिस दिए उन नोटिस को दिखा रहा है कि हम दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा चाहते हैं। कल संजय सिंह यही बात तो कर रहे थे। पंद्रह मिनट तक संजय सिंह ने बताया कि पंद्रह मिनट तक वो अपनी कुर्सी पर खड़े होकर के जगदीप धनखड़ साहब सभापति उनसे बोलते रहे कि मैंने दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा के लिए नोटिस दिया है, मैं सांसद हूँ और नोटिस पर जो है मेरे पर जो है वो चर्चा होनी चाहिए, लेकिन नहीं हुआ। फिर उसके बाद में वो कुर्सी के पास पहुँच गए और कुर्सी के पास जाकर के वो बोलने लगे, क्योंकि पंद्रह मिनट तक तो वो कैमरा दिखाई नहीं, ना जगदीप धनखड़ साहब ने देखा। तब विपक्ष करेगा क्या? देश को तो पता ही नहीं चल रहा है, और कैमरा जो है वो उधर या इधर रहता है। उसके बाद संजय सिंह सस्पेंड। अब विपक्ष के सांसद पता है क्या कर रहे हैं? विपक्ष के सांसद ये कर रहे हैं कि कैमरा या तो उधर रहता है या इधर रहता है। विपक्ष के सांसद अपनी कुर्सियों से खड़े होकर के वो इधर आ रहे हैं, जहाँ पर बीजेपी के सांसद बैठे हुए हैं, जहाँ पर बीजेपी के मंत्री बैठे हुए हैं, वहाँ आते हैं, वहाँ आकर के कैमरे के सामने पोस्टर दिखा रहे हैं। ये हालत है विपक्ष की आज। और ये देखिए यहाँ पर अर्जुन मेघवाल जो है, नए नए जो कानून मंत्री बने मोदी सरकार के, वो बैठे हुए हैं, ये प्रहलाद हैं। तो ये बीजेपी के सामने आकर के विपक्ष के सांसद, ये तमिलनाडु से सांसद है, तो ये सामने आकर के जो है, ये हालत है साहब विपक्ष की। देश के अंदर जो विपक्ष है ना, वो इस तरह से तरस रहा है, तरस रहा है बिल्कुल कि कैसे भी करके दिखा दो। जैसे कि क्या ही कहूं मैं, अब विपक्ष के सांसद भी माननीय तो हैं कम से कम, लेकिन अब तो ये हालत है साहब। और ये जो हालत है ये अपने आप में ये बताने के लिए काफी है कि मोदी सरकार का जो रवैया है, मोदी सरकार का जो तरीका है, वो कितना सही है। और ये चीज जो है वो अभी ये मान करके चलिए आप, ये यहां पर चीजें निकलने वाली नहीं है। मणिपुर जो है ना वहां पर सुलझेगा ना शांत होगा। मैंने आपको कुछ रिपोर्ट भी दिखाई है। और सुलझेगा शांत तो तब होगा जब आप उस पर चर्चा करेंगे, बात करेंगे, वहां पर कुछ जो है वो चीजों का जो है वो, कल मैंने आपको एक इंटरव्यू दिखाया है, कल इंटरव्यू आपने देखा है, मुख्यमंत्री का इंटरव्यू देखा है, उसमें तेजश्री एक बहादुर रिपोर्टर वो 18 सवाल पूछती रही मुख्यमंत्री से, और मुख्यमंत्री चू तक नहीं बोल पाए, चू चू तक नहीं बोल पाए। देखिए हालात कैसे सुधरेंगे? हालात तो तभी सुधरेंगे जब यहां पर सेंटर से, वहां पर स्टेट से, दोनों तरीके से जो है बातचीत होगी, दोनों तरीके से बातचीत और करके। और अब क्या बोलूं, मुझे बोलने में बड़ा अजीब लग रहा है। वहां के मुख्यमंत्री का स्टेटमेंट आ जाता है एक दूसरे समुदाय के लिए कि वो समुदाय के लोग जो हैं उनको जिम्मेदार ठहरा देते हैं, और उनको जिम्मेदार जिम्मेदार नहीं बताते हैं, उनको आतंकवादी तक करार दे देते हैं। जब एक मुख्यमंत्री वो दूसरे समुदाय के साथ में, और खुद एक समुदाय से आता है, वो मैं नाम नहीं लेना चाह रहा यहां पर, जब वो खुद एक समुदाय से आता है और उस समुदाय के और दूसरे समुदाय के बीच में झड़प चल रही है, हिंसा चल हो रही है, भिड़ंत हो रही है, लड़ाई हो रही है, और वो दूसरे समुदाय को जो है मुख्यमंत्री कह देता है कि वो फलाने जो समुदाय है वो जिम्मेदार है, और उसको आतंकी तक बता देता है। ये इंडियन टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर मैंने आपको दिखाई। तो ऐसी हालात में कैसे चीजें शांत होंगी, कैसे चीजें सुधरेंगी, ये सब आपके सामने है। लेकिन मोदी जी ने आज बड़ी गलती कर दी, इंडियन मुजाहिदीन के साथ जोड़ करके। अभी तक देश में ऐसी राजनीति नहीं हुई थी कि हम अपने विरोधियों को जो है वो आतंकी संगठनों के नाम के साथ जोड़ दें। आप कह देते, कुछ भी कह देते, आपने इंडियन मुजाहिदीन का नाम लिया ही क्यों? आपके पास में बताने के लिए और सौ तरीके हैं, अब बता भी तो रहे हैं ना। अब भाजपा के ये मुख्यमंत्री क्या कर रहे हैं? भाजपा के मुख्यमंत्री गुलाब का, कोए, कोयल का, कमल का, पता नहीं किस किस चीज का उदाहरण दे रहे हैं। तो प्रधानमंत्री भी इस चीज का उदाहरण दे सकते थे। अब क्यों नहीं उदाहरण दिया जा रहा है इंडियन मुजाहिदीन का? क्यों नहीं कह रहे यहां पर कि इंडियन मुजाहिदीन है? और कहिए अगर प्रधानमंत्री जी रोज कहिए और अपने सारे मुख्यमंत्रियों से, सारे सांसदों से कहवाइए, अगर आपको लगता है कि आपने सही कहा है तो। आपको पता है कि आपने गलती कर दी, आपको पता है। और इसीलिए, इसीलिए फोटो जो है मैंने यहां रखी है कि वो ऐसे देखने के चक्कर में, ऐसे देखने के चक्कर में, आंख दिखाने के चक्कर में आज आंखें नीची हो रही और इसीलिए कोई बोल नहीं पा रहा। गलती तो हो गई है, अब इस गलती को कैसे सुधारा जाएगा ये तो वक्त बताएगा। लेकिन बीजेपी 4 घंटे में ही अपनी जो रणनीति थी, मोदी जी का बयान था, उससे बैकफुट पर आती हुई साफ तौर पर दिख रही है। तो बहरहाल शेयर कीजिए इस खबर को। बड़ी तस्वीर जो है, जो पूरे गहमा गहमी का पूरा एक जो मणिपुर को लेकर के आप देख रहे हैं, वो सब कुछ समेट करके आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। लोगों तक पहुंचाइए ताकि लोगों को पूरी तस्वीर समझ में आए। जितने भी पहलू इस पूरे प्रकरण में चल रहे हैं वो सब कुछ लोगों को समझ में आए। तो शेयर जरूर कीजिए। और आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए, ताकि और लोग भी पढ़ें, और लोग भी जागरूक हों, उनके दिमाग की खिड़कियां खुले। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटे उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे ही कोई यहां से वीडियो अपलोड करें तुरंत उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। धन्यवाद।